गाजीपूर से आनन्द कुमार पत्रकार की रिपोर्ट जिलाध्यक्ष राम्धारी यादव ने सभी नवमनोनी तपदाधिकारियों का माल्यारपन करकिया स्वागत गाजीपूर समाजवादी पार्टी के कार्यकरताओं ने जिलाध्यक्ष रामधारी यादव के नेत्रित्व में पार्टी कार्याले संता भवन पर समाजवादी पिछणा वर्थ के नवमनोनी प्रदेश सचिव रामयश यादव समाजवादी मजदूर सभा के प्रदेश सचि वरून कुमार गुपता एवं राजेश गोर तथा समाजवादी शिक्षक सभा के जिला सचिव योगेंदी प्रसाद तथा पारस यादव का माल्यार पंड कर भग्य स्वागत किया गया। जिलाध्यक्ष रामधारी यादव ने सभी नवमनोंी पदाधिकारियों का स्वागत करते हुए कहा कि जिस भरोसे और विश्वास की साथ पार्टी ने जिम्मेदारी सौपी है उस भरोसे और विश्वास पर खरा उतरते हुई इमानदारी पे अपने कर्तवयों का निर्वहन करेंगे। उन्होंने इस अवसर पर उपस्तित सभी कार्यकरताओं से अपने अपने क्षेत्र में जाकर कोरोना गाइडलाइंस का पालन करते हुए चुनाव प्रचार में लग जाने का अहवान किया। उन्होंने कहा कि प्रत्याशी का इंतजार न कर सभी लोग पार्टी की वीतियों नीतियों एवम अखिलेश ची द्वारा की गई गोश्नाओं का प्रचार प्रसार करते हुए जन्ता के बीच जाकर अखिलेश ची को मुख्यमंत्री बनाने की अपील करें। उन्होंने कहा कि भाजपा में मची भगदर इस बात को साबित करने के लिए काफी है कि भाजपा सरकार की विदाय और समाजबादी पार्टी की सरकार बन्यते हैं। उन्होंने कहा कि भाजपा सरकार ने देश को मन्हगाई की आग में जोंक दिया है। आज प्रदेश का कोई भी वर्ग और समाज खुशाल नहीं है। भाजपा सरकार की जंगरोधी नीतियों से पूरा देश और प्रदेश त्रस्त है। उन्होंने कहा कि योगी जी मुख्यमंत्री की भाशा नहीं बोल रहे हैं बलकि वह दहशतकर्दों की भाशा बोल रहे हैं। इस स्वागत समारोह में मुख्य रूप से फूर्ग जिलाद्यक्ष सुदर्शन यादव दिनेश याद कुष्वाह रमेश यादव निसार एहमत जिला महासचव समाजवादी पार्टी रामकेश यादव सेक्ट प्रभारी ब्रमेश्व उपेंद्र कुष्वाह ब्लॉक अध्यक्ष सादा साहब यादव शंभुनेता रामकिशन सोनकर जिला पंचायत सदस्य दॉक्तर संजे यादव कमलेश यादव रामनभीना यादव सदानन्द यादव चंदन यादव रामविलास राजभर सर्वेश यादव विजय यादव रविकांत यादव विकास यादव उर्थ मिल्टू युवा नेता नितेश यादवादी उपस्थित थे समारों का संचालन जिला अब दिया ना आपके अभरेंदमन का और आगामी जो चुना आप सामने देख रहा है इसकर क्या कहेंगे आपको आगामी चुना जो सामने देख रहा है रस्टाचार, महंगाई, देरोजगारी के खिलाप हम लोग संघर्ष करके आगे सत्ता में वाफसी करेंगे और 2022 में माननी राष्टिय देख अखलेज जी को मुख्मंत्री बना के हम लोग संघर्ष करेंगे अच्छा है चुहल देख रहा की समाज पार्टी और आप पार्टी तो लोग में देख रहा है जी हाँ इसमें तो बहुत जादे दावेदार है हमारा एक कंडिडेट होगा जाए उस्वेल्देव का हो चाह स्वाजबादी का हो एक कंडिडेट एक निसान साइकल निसान मजदूर सभा के प्रदेश सचिव यमना यादू की बताईए कि सरे चुनाव आपको सामने दिख रहा है 2022 का इसका क्या लक्षे रहेगा लच्छे रहेगा कि हम लोग 400 सीट के करीब पहुँचे है और चुनाव को प्रचंड पहु पहुमत से हम लोग गीटने जा रहे हैं अब सीट का आकड़ा हमें बढ़ाना है पहुमत तो मिल गया मिल जाएगा लेकिन सीट का आकड़ा हमें बहुत ज्यादा बढ़ाना है और इस सरकार के पुरीतियों से नवजवान छात्र किसान मजदूर महिलाएं सारे लोग और महंगाई से सारे लोग परशान है इसलिए जनता ने मन बना लिया है सरकार को बदलने का और आने वाला जो चुनाव है निश्चीत तोर पर भारती जनता पार्टी के ताबूत का आखरी जिल साबित होगा उसके पिलिए आने वाले राजनीतिक हविस्यक्त के भी का खरी की लोगाई चुलाओं